सब्सक्राइब करिए मिस्टर जुगारू आर्टिस चैनल को और बेल आइकन को दबाईए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्ते दोस्तो मेरा नाम है अस्तोस बेनट जी और आप देख रहे हैं मिस्टर जुगारू आर्टिस आज अलक सिखेगे टेबिल टैनिस का रैकेट बनाना और दोस्तो यह रैकेट उन वेस मेटल से बना है जो वेस मेटले हमारे गर में इसली अविलेबल हो जाएगा और दोस्तो इसे बनाना काफी इसी है और दोस्तो वीडियो पूरी end टेक देखेगा क्योंकि मैं वीडियो के end में इसको use करके दिखाया है और देखे दोस्तो मैं इस ball को use करके इसमें hit करूगा और दोस्तो इसको सीखने के पहले आप मुझे कर लिजी Instagram पर follow Instagram की link में देडिये description में और जाद टाइम लगावात हुए सिखते है कुछ नया टेबिल टैनिस का रैकेड वह भी waste material से बनाने के लिए आपको newspaper cardboard और दोस्तो आपको मोटा cardboard यूज़ करना है और दोस्तो मैं सिर्व आपके सामने इतना कार्ड़ रखा हूँ आपको इससे ज्यादा cardboard चाहिए इसी साइज का आपको चाहिए power glue और इसे कैसे बनाते है तो मैंने इस पर वीडियो बनाई है और आपको इस वीडियो की link दे दिये इस वीडियो के description में आपको चाहिए broom stick आपको चाहिए scissor आपको चाहिए pencil आपको चाहिए scale आपको चाहिए बड़ा brush और आपको चाहिए color और दोस्तो देखिए मैं रंगिला tempera color यूज़ कर रहा हूँ आप चाहिए तो अपने मन चाहिए रंग से भी color कर सकते है दोस्तो सबसे पहले आपको table tennis के racket का image अपने सामने रखना है और आपके पास image ना हो तो मैं image को provide कर दरा आप उस image का screenshot ले लिजे और अब दोस्तो जैसे आपके पास table tennis के racket का image आ गया है तो आपको उस image को देखकर cardboard में table tennis के racket को draw करना है इमेज को देखकर देखे draw करने के बार अब दोस्तो आपको scissor की मदद से इसको cut करनी है और देखे cut करने के बार इसका कुछ stir का लुक आएगा और दोस्तो जो आप कट कर लेगे तब आपके पास एक यह आ जाएगा तो दोस्तो आपको एक और ऐसा ही same to same चाहिए तो आपको करना क्या है आपको एक और cardboard लेना है उसके ऊपर आपको कुछ इस तरह से इसको रखना है और trace करने के बार आपको एक जैसा दो मिल जाएगा उसके बार दोस्तो आ कि देखिए दोस्तों सीजर के मरे से कट करने के बार अब हमारे पास दो cardboard में table tennis के crackit के save मिल चुके है और अब हमें क्या करना है अब दोस्तों आपको एक cardboard लेना है उसमें दोस्तों आपको broomstick को कुछ इस तरह से रखना है देखिए दोस्तों आपको broomstick को कुछ इस तरह से रखना है और दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान दे रहा है जो broomstick है इसके बाहर ना निकले इसी के अंदर है और दोस्तो अब आपको क्या करना है इस broomstick को paste करना है और दोस्तो आपको लेना है newspaper उसमें आपको लगाना है power glue उसके बाद आपको कुछ इस तरह से देखिए इसको paste कर देना है और यह प्रसीज अप्लाई करके आपको नीचे तक लाना है और दोस्तो आपको थोड़ा बड़ा newspaper का piece लेना है और इस तरह से देखिए आपको power glue लगाना है और लगाने के बार आपको कुछ इस तरह से नीचे के side में newspaper में power glue लगा के paste कर देना है अब आपको यह जो आप डूमिस्टिक देख रहे है यह और side में cardboard देख रहे है वह दोनों को एक पराबर करना है आपको करना कैसे है आपको newspaper लेनी है newspaper में लगाना है power glue और power glue लगाने के बार आपको newspaper की मोटी लेयर बनानी है कुछ इस तरह से और आपको side side में इसको paste कर देना और यह procedure apply करके आपको पूरी तरह से newspaper की मोटी लेयर से भर देनी है देखिए दोस्तो निस पेपर की मोटी लेयर अपलाई करने के बाद इसका कुछ इस्तेर का look आ रहा है और अब दोस्तो हमें newspaper की single layer लेनी है उसमें आपको लगाना है power glue और दोस्तो अब आपको इसको पूरी तरह से निस पेपर की single layer से भी इस तरह से निश्पेपर की सिंगल लेर इसमें पूरी तरह से अप्लाई करने के बाद देखिए इसका कुछ इस तरह का लुक आ रहा है और अब दोस्तों जिस साइड में आपने निश्पेपर की मोटी लेर लगाई थी उसी साइड में आपको दूसरा टेबिल टेनिस के काटबोट के रैकेट के सेप को आपको इसके उपर रखना है रखने के बाद आपको निश्पेपर में लगाना पावर ग्लू और देखिए दोस्तों आपको निश्पेपर का बड़ा पीच लेना उसके बाद आपको कुछ इस तरह से निश्पेपर के लिए इसमें अपलाई कर देना है अब दोस्तों आपको अपने फिंगर में लगाना पावर ग्लू उसके बाद दोस्तों को साइड से कुछ इस तरह से पावर ग् करना है finger के through कुछ इस तरह से और दोस्तो अब आपको निश्पेपर की दो सिंगल लेयर प्लस यह अप्लाई करने के बाद आपको हैंडिल में निश्पेपर की मोटी लेयर लगानी है और देखिए दोस्ता आपको निश्पेपर का इस तरह का पीच लेना है और उसमें लगा लिए पावर ग्लू उसके बाद आपको कुछ इस तरह से देखिए निश्पेपर को जालना है और इस तरह से निश्पेपर का पीच बनाने के बाद आपको हैंडिल पर कुछ इस तरह से इसको लपेट देना है और यह प्रसिय अप्लाई करके आपको नीचे तक लाना है दोस्तों देखिए निश्पेपर की मोटर लेयर इस साइड में अप्लाई करने के बाद आप दोस्तों आपको सिर्फ इसी साइड में निश्पेपर की सिंगर लेयर भी अप्लाई करनी है आपको देखिए और दोस्तो हेंडिल पर निस्पपर की सिंगल अप्लाई करके ढखने के बाद अब दोस्तो ये बन के कम्प्लीट हो चुका है और दोस्तो सेम प्रसी अप्लाई करके आपको एक और बना लेना है अब दोस्तो हमें इन दोनों को रख देना है दो दिन धूप में सुकने के और दोस्तो अब चलिए इन दोनों में कर देते हैं कलर दोस्तो पुरी तरह से कलर अपलाई करने के बाद मैंने इसको रख दिया था एक दिन धूप में सुखने के लिए और दोस्तो पुरी तरह से कलर सुख चुका है और दोस्तों यह पूरी तरह से कलर सुख गया उसके बाद दोस्तों मैंने wax कलर अपलाई किया और दोस्तों अब यह पूरी तरह से बन के complete हो चुका है और दोस्तों अब आप देख लीजिए इसका कैसा लुखे पास से और मैं आपको उसको use करके दिखाओगा इसका कैसा performance है आप यह भी देख लीजिए इस ball का use करूगा इससे खेलने के लिए और जैसे दोस्तों आपने देख लिया मैंने आपको इसको use करके दिखा दिया और देखिए इसमें कोई damage नहीं आया जैसे पहले था अभी भी ऐसा ही है तो चली दोस्तों इस वीडियो के यहीं पर end करते है वीडियो चलेगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं न्यूए एक्साइटिंग वीडियो में तब तक के लिए बाइ